हेलो फ्रेंड्स आप सबका स्वागे थे टैगी प्रो चैनल में तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ओप्रो के की वीडियो में तो चलिए यह वीडियो हम शुरू करते हूँ ओके फ्रेंड्स तो देखिए है ओपो एठी एस फोन का बॉक्स चलिए मैं आपको यह करीब से दिखा देता हूँ कि इस फोन का मॉडल दिया हुआ है कि किस तरह का दिखता है यह फोन और जो पीछे है उसमें सारी डीटेल्स लिखी हुई है कि इसका जो भी सारी डीटेल है वो लिखी भी है और उसके बाद यह पीछे आगे उपो की ब्रेंडिंग है और सपोर्ट बै टीम इंडिया का लोगो है चलिए अब फटा फटी से अन्बॉक्स और के देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या क्या चीज़े हैं ऑके हम इसर जल्दी से अन्बॉक्स कर लेते हैं ऑके इसके अंदर पहले एक इन्बॉल्प जैसा कुछ है जिसमें इसका बैक कवर है और कुछ यूजर मैनुबस है इसे हम अब और इससे कशितर anne siयब में रख देते हैं और देखते हैं यह जो user manual है यह हमें कभी काम नहीं आते हैं तो इसलिए हम side में रख देते हैं और इसके बाद जो यह है इसके अंदर इसकी pin है जो sim tray में जाके उसे निकालती है button press करके तो इसकी यह pin है इसलिए तो हम इसे भी side में रख देते हैं और इसके बाद जो box में हमारा main mobile है इसमें OPPO A3S यह mobile है यह भी paper में है तो हम इसे भी side में रख देते हैं और इसके अंदर है इसका charger white color का charger है और इसके अंदर है इसका USB Gable USB Gable भी plain white color का है जैसा अपको अपने हर phone में देता है और बागी कुछ नहीं है तो चली फ्रेंट्स अब हम इस चीजों को सारी चीजों को एक एक करके देख लेते हैं सबसे पहले देखते है इसका back cover जो transparent है जिसकी quality काफे अच्छी है और इस पे जो है grid बनी हुए छोटी छोटी जिससे आपके phone को grip अच्छे से कर लेगा इसके बाद देखते हैं USB केबल देखे फ्रेंट्स यह पूरा plain white color का USB केबल है जो के बहुत जादा तो नहीं फिर भी ठीक ठाक fast charging कर लेता है इसकी यह pin है charging की और फ्रेंट्स में आपके बात बदादू इसको charger का material दिया है ओपो ने वह बहुत ही बहतरी quality का दिया हुआ है ओके देखिए इस जो काफे durable भी लग रहा है इसे भी आप हटा लेते हैं और आप चलते हैं अपने charger की तरफ जो charger है इस पर ओपो की branding है और जो charger है यह medium fast charging support करता है super fast charging support नहीं करता और यह C type charger भी नहीं है ओके इसे रख देते हैं और अब हम बढ़ते हैं अपने main object mobile की तरफ a3s model big battery dual camera हम इससे उपर जो इसकी प्लास्टिक में है इस निकालते है और देखिए फ्रेंड्स कितना clear है इसकी जो screen है कितनी sharp और clear है इसका कुछ look है यह तो देखिए पीछे से भी पुरा जो हमारे पास variation है यह परपल नहीं है यह देखिए फ्रेंज इतनी clear image mirror type finish है इसकी और बहुत ही शांदार look है इसका तो आप यह देख रहे है इसके अब जो back side है वह dual camera है और एक torch है और front में उपार एक selfie camera है तो चलिए अब इसे on कर लेते हैं तो यह on हो गया तो चलिए आप देख लेते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या functions दे रहा है आपको गैलरी में जाते हैं और उसके बाद इहां से हम जाएंगे अब आउट phone में ओके तो चलिए about phone में जाएंगे तो देखते हैं फ्रेंस के 2GB RAM है 16GB ROM है इसका तो फ्रेंस यह जो तीस की कुछ detail थी mobile की ओके और आप देखे इसका जो first look है तो जो इसका UI है जैसा OPPO के दूसरे phone में रहता है वैसी ही है और पीछे यह OPPO का logo दिया हुआ है और उपर दो dual camera और एक torch button बुल दिया उपर torch है यह paper भी हटा देते तो आपको और अच्छे से दिखेंगा कि इसकी जो mirror finish है बैक में वो कितनी अच्छी है Okay friends तो आप देख सकते हैं तो friends यह जो आज का वीडियो था इसी खाली इसका look के लिए था और इसके जो functions है और जितनी भी इसके अंदर चीजे हैं इसके software से related उसके लिए हम एक और वीडियो बनाएंगे तो friends आज की वीडियो में इतनी वीडियो पसंद आया तो like कीजिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए अपना ख्याल रखे बाए झाल झाल रखे